अब इसके अंदर हमने देखना यह है किस तरीके से हमने डेटाबेस के साथ अपने सिस्टम के साथ करनी है इसके लिए हम बेसिकली दोनों तरह से यूज कर सकते हैं SQL Server भी यूज कर सकते हैं मैं आपके लिए MySQL यहां पर इसकी डॉल्पन की शेकल की बना होता है जिन्हों ने अभी इंस्टॉलेशन नहीं किये इसको हम इंस्टॉलेशन कर लेंगे लेकिन अभी दोनों में कोई परक नहीं है अगर आपने SQL Server किया हुए है और MySQL किया हुए है तो जोनों सेन तो सेन अभी पहले सिर्फ मैं आपके लिए यहां पर जब इंस्टॉलेशन हो जाएगी तो रूट पर क्लिक करके मैं एक लॉग इन पर आ जोँगा अब सबसे पहले देखें कि अगर आपने database बनाया हुआ है और क्यूरी बनाई हुए है तो आपने database बनाना है create database यही क्यूरी आपने SQL में पड़ी होगी create database करने के बाद एक database का नाम रखना है और database का नाम for example मैं aptic के नाम से database बनाता हूँ और आखर में semicolon लगाने के बाद इसको आपने यह जो नजर आ रहा है यहां पर निशान इसके आपका query aptic जो है database create हो गया है यहां पर आप इसको refresh करेंगे तो यहां पर aptic का यह फोल्डर बन चुका है अभी मैं इसके अंदर tables नहीं बना रहा मैं कुछ नहीं बना रहा मैं सब आपकी application के अंदर यह बताना चाहरा हूँ कि mysql और visual studio के अंदर आपने इन दोनों को merge कैसे करने इसका connection कैसे establish करने सो आप आजें जी यहां पर आपकी application है यह आपका form 1.cs design है जो हमने last time तक login form बनाया था आप लोगों के लिए वो मैं यहां पर style issues का आ चुका हूँ अब सबसे पहले आपने solution explorer पे आना है जब आप solution explorer पे आएंगे तो सबसे पहले आपने references के उपर click करना है जब references पर click करेंग to add reference आएगा आप कई तरह के databases हैं कई तरह की information हैं जो आप अपने system में डालना चाहते हैं इसको दालना चाहते हैं माईस्कूल डालना चाहते हैं उन सब के references जो हैं वो यहां पर मजूद हैं अब search करवा लेते हैं mysql आप use करना चाहरे हैं तो mysql.data इसको हम search करते हैं कि यहां राफ्रेंस पिस पर क्लिक कर दें दुबारा से एड राफ्रेंस कि थोड़ा सा इंतिजार क्योंकि वह आपकी कुनेक्ट्विटी लेता है mysql.data तो यहां पर मुक्तलिफ वर्जिन आ रहे हैं आपने एक भी इसमें से लेके उसको चेक करना है और ok का बटन प्रेस कर देना आपने यह याद रखना है कि रेफ्रेंसे में mysql.data आना चाहिए जब आपके यहां पर आ जाएगा तो next आपका यह काम है कि आपने इस form के उपर क्लिक करना है और सबसे उपर जो आपने classes एड की हुई है जो हम packages की बात करते हैं यहां पर using लिखेंगे mysql.data.sql.mysql.pline यहां तक आपने इसको देना इस तरीके से आपका जो database के साथ है वो यहां तक information पहुंड जाए यह पहला package देना जरूरी है next आपने क्या करना है वो server explorer पर क्लिक करना है पहले अभी तक आप toolbox से वाकश थे अब आपने server explorer पर क्लिक करने के बाद आपने data connections के उपर आना है हर जगा पर जो भी आपका है वो local host पी रखता है local host देने के बाद आप ने जो अपना user बनाया है वो अमोमन तोर पर user name root ही होता है किसे आपको याद होगा कि मैं आपको दखा रहा था तो आप यहां से आके server status के अंदर यहां से आपका server status है यह connect to database यह आपका root है यह नजर यहां से आपने यहां तक मुंतिकल करने हैं मैं अपना password दे रहा हूं जो भी आप password इसको installation के दुरान रखा था उसको save my password करने है और test connection जब तक आपकी इस screen के ओपर test connection succeeded का message नहीं आज़ा था until or unless आपका कोई भी connection working नहीं करेगा आप जितनी मर्जी क्योंगी लिखने आपका database का name देखें तो यहां पर आपको वो तुमाँ databases नजर आ रहे हैं और अभी हमने एक बनाया था इसके एक के ओपर click कर दें और ok कर दें यहां पर आपके सामने आ जाएगा local host एक यह इसना काम आपने perform करना है हाग दफ़ा जब भी आपने को database लगाना है और इसके तब connectivity करना आपने उसके साथ भी सारा काम perform करना है तो यहां तक आज हम उसको रख रहे हैं thank you very much all Allah